हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं हूँ अर्चना वाजा। आज गई थी मार्केट, वो भी दोपहर के टाइम पे। इतना गर्मी कि सर्दी तो जैसे थी ही नहीं और मुंबई में तो कभी सर्दी लगी ही नहीं, तो गर्मियाँ तो अभी बहुत ज़ोरों शोरों से चालू हो जाएंगी। तो सोचा क्यों ना गर्मियों के लिए स्पेशल रेसिपी बनाई जाए। तो ये है रोलकट कुल्फ़ी की रेसिपी और इसे बनाना आसानी है, हम कोई भी ज़्यादा एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स नहीं यूज़ करेंगे। तो मेरा शॉर्ट्स तो आपने देख ही लिया होगा जिसमें चोर मेरी रेसिपी ले गया था। अगर नहीं देखी है वो शॉर्ट्स तो प्लीज़ एक बार ज़रूर देखिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो अब हम बनाएंगे कुल्फ़ी। उसके लिए 1 लीटर फुल फैट मिल्क लेना है। फुल फैट मिल्क लेना ज़रूरी है। उसमें से हाफ कप मिल्क अलग से निकाल लीजिएगा एक बाउल में। उसके अंदर 4 to 5 tablespoon milk powder and 2 tablespoon custard powder ले लेंगे, मिक्स कर लेंगे और इसे अलग से रख देना है एक साइड। अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो आपको लेना है 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। और अगर आपको फास्ट में इस कुल्फ़ी को खाना है तो आप अरारोट का पाउडर भी इसमें यूज़ कर सकते हो। तो ये 2-3 ऑप्शन मैंने कस्टर्ड पाउडर के जगह पे आपको दे दिया है। इसे मैंने अच्छे से मिक्स करना है, लम्प्स फ्री बैटर सा बना लेना है और इस बाउल को एक तरफ रख देंगे। मीनवाइल अब यहाँ पे मिल्क को हमें लो फ्लेम पे, अगर आप वही किचन में काम कर रहे हो तो हाई फ्लेम पे काम कर सकते हो, मैं लो फ्लेम पे कर रही हूँ। अच्छे से इसे उबाल आने देना है और अच्छे से मिक्स करते रहिएगा ताकि ये तले पे बैठे नहीं। और जब भी हम मिल्क पैन में ऐड करते हैं तो थोड़ा सा पानी ऐड करके मिल्क ऐड कर दीजिएगा ताकि ये चिपके नहीं। सो यहाँ पे ये प्रोसेस थोड़ा सा लेंदी है बट रिजल्ट जो है वो बहुत ही टेस्टी आता है और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में कुल्फ़ी बन जाती है। तो इसे आपको इसी तरीके से बॉईल होने देना है जब तक कि मिल्क रिड्यूस होके हाफ ना हो जाए। ये कंटिन्यूस आपको बीच-बीच में मिक्स करते रहना पड़ेगा। जो मिल्क की मलाई साइड में जम जाएगी उसे आपको इस तरीके से चम्मच की मदद से स्क्रैप करना होगा। सो फ्रेंड्स, इसे इस तरीके से मिक्स करने में देर लगेगा, आपको इसे अच्छे से काम करते हुए करना होगा। और एक तरफ मैंने इस, अ, मिल्क को रख दिया है बॉईल होने के लिए। अब इसका आगे का प्रोसेस करेंगे। मिल्क हाफ होने के पहले ये आपको करना है। अब यहाँ पे शुगर को एक पैन में, पैन जो है वो भारे तले का होना चाहिए या फिर नॉन स्टिक ले लीजिएगा। उसके अंदर आपको 3/4 कप, मतलब करीबन आपको 8 से दस, 10 चम्मच जितनी शुगर ऐड करनी होगी। अब यहाँ पे फ्लेम जो है वो लो है, पैन, पैन मैंने भारी तले का रखा है। शुगर ऐड कर देना है, फ्लेम को लो ही रखना है स्टार्टिंग टू एंड, बिल्कुल भी फास्ट नहीं करना है। यहाँ पे हम शुगर को कैरमलाइज कर रहे हैं। ये प्रोसेस थोड़ा सा ट्रिकी होता है, ध्यान देके कीजिएगा। जब थोड़ी सी मेल्ट हुई शुगर तभी मैंने स्पैचुला, यहाँ पे हमें थोड़ा सा स्पैचुला से इसे मिक्स करना है, नहीं करेंगे तो भी चलेगा, बट कभी-कभी क्या होता है बीच में से शुगर का कलर ज़्यादा ब्राउन हो जाता है। मेल्ट होने के बाद ही हमें स्पैचुला से मिक्स करना है। लो फ्लेम पे ही ये प्रोसेस करना है। शुगर जब थोड़ा सा ब्राउन कलर हो जाए, ज़्यादा ब्राउन नहीं, लाइट ब्राउन कलर की हो जाए, तब इसे मिल्क का क्वांटिटी हाफ हो चुका है। स्पून को मैंने बीच में रखा है क्योंकि छाटे उड़ते हैं बहुत ज़्यादा, केयरफुली ये कीजिएगा। फ्लेम को लो रखना है और शुगर, कैरेमलाइज शुगर को इसमें ऐड करना है। एकदम से दूध जो है वो ऊपर आ सकता है तो ध्यान दे के कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा करके शुगर को ऐड करना है। ये समय पे आपको बहुत सावधानी से ये प्रोसेस को करना होगा और थोड़ा सा दूर से कीजिएगा, छाटे बहुत उड़ते हैं और शुगर का जो कैरेमलाइज शुगर का जो चटका होता है बहुत तेज़ी से लगता है। सो ये किया मैंने, धीरे धीरे कर रही हूँ ताकि ज़्यादा दूध बाहर ना आए या फिर बड़ा बर्तन यूज़ कीजिएगा। सो यहाँ पे कलर आपको थोड़ा सा पता ही चल गया होगा, जो कुल्फ़ी आती थी मटका कुल्फ़ी और जो कुल्फ़ी वाले अंकल आते थे उस कुल्फ़ी का जो कलर है वही कलर इसमें आएगा। कोई एक्स्ट्रा कलर हम नहीं ऐड करेंगे और टेस्ट भी वैसा ही थोड़ा कैरेमलाइज टाइप आएगा। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से करने के बाद आपका जो मिल्क का कलर है वो भी चेंज हो गया और थिकनेस भी होना स्टार्ट हो जाएगा। अब जो पहले हमने milk powder and custard powder का मिक्सचर बनाया था उसे ऐड कर देंगे धीरे धीरे। पहले हमने शुगर को ऐड किया, कैरेमलाइज शुगर को, उसके बाद पाँच मिनट उसे वैसे ही बॉईल होने दीजिएगा। फिर ये मिक्सचर को ऐड करेंगे और कंटिन्यूसली मिक्स करते जाएंगे। अब कस्टर्ड पाउडर ऐड किया है तो ये जो प्रोसेस है फटाक से होना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब एकदम थिकनेस जल्दी आ जाएगा मिल्क में, एकदम क्रीमी सा टेक्सचर आएगा। सो फ्रेंड्स, कलर बहुत ही ब्यूटीफुल आया है, साथ में टेक्सचर भी एकदम मिल्क पाउडर ऐड करने के वजह से, कस्टर्ड पाउडर ऐड करने के वजह से कंडेंस मिल्क के जैसा इसका थिकनेस आएगा। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मिल्क थिक हो चुका है, कंडेंस मिल्क टाइप कंसिस्टेंसी आ चुकी है। फ्लेम को ऑफ करेंगे, मिल्क को कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। मिल्क ठंडा होने के बाद हमने इसे ले लिया है मिक्सर जार में। मिक्सर जार में इसे ठंडा होने के बाद लेना है, थोड़ा ऑन एंड ऑफ करना है इलायची पाउडर ऐड करके। और ये मिक्सचर देख सकते हो आप एकदम मिल्की सा हो गया है। इसे मैंने स्टील के कंटेनर में ले लिया है। आप चाहे तो कॉफ़ी के मोल्ड आते हैं उसमें ले सकते हो, कुल्फ़ी के जो मोल्ड आते हैं उसमें इसे बना सकते हो। अब इसे मैं थोड़ा सा बटर पेपर रखूंगी, ढक्कन बंद करूंगी। बटर पेपर क्यों रखा है? ताकि आइस क्रिस्टल ना बने। आप थैली का यूज़ कर सकते हो। अब इसे फ्रिज में रखेंगे ओवरनाइट के लिए। यहाँ पे जो कुल्फ़ी है वो सेट हो चुकी है। मैंने इसमें एक मतलब स्टिक इंसर्ट किया था या फिर चाकू इंसर्ट करके गर्म पानी में पहले कंटेनर को रख दिया कुछ ही सेकंड के लिए ताकि ये अच्छे से डिमोल्ड हो जाए। फिर इजीली ये निकल जाएगी कुल्फ़ी और फिर इसे थोड़ी देर के बाद कट कर लीजिएगा। एकदम तुरंत करेंगे तो कट नहीं होती है इजीली। कुछ देर के बाद इसे कट कर लीजिएगा मार्क करके चाकू से। और यहाँ पे जो है वो रोल कट कुल्फ़ी एकदम मलाईदार बनके तैयार है। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बन जाती है, थोड़ी सी मेहनत है, बट घर पे बनाई हुई कुल्फ़ी आप इस होली पे भी ट्राई कर सकते हो। समर सीज़न आ चुका है तो कुल्फ़ी की रेसिपी तो शेयर करना बनता था, तो मैंने शेयर कर दी है। अगर रेसिपी थोड़ी भी पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर कीजिएगा अपने फैमिली ग्रुप पे और फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for.